बिल्कुल तो जंक फूड जैसी चीज जो है चाहे वो भारतिय पाराम पर एक जंक फूड ही क्यों ना अगर आप कभी कभी लेते हैं हफ्ते तस दिन में एक बार ले रहे हैं तो वो आपके शरीर के लिए नुकसान दायक नहीं रहेगा लेकिन रोज रोज इसे अपने जादा भारत्य बच्चे जो हैं मुटापे के शिकार हो रहे हैं चीन के बाद दूसरे नंबर पर जो है वो भारतिय बच्चे आते हैं लेकिन अगर हम इसी report को देखें तो overall report ये भी बताती है कि भारतिय जो हैं वो बहुत जादा मुटापे के के बिल्कुल पलवी जी अब आने वाले जनरेशन जो है उसमें उबेसिटी जादा है परन्तु आज में जो हमारी एडल्ट पॉपॉलेशन है उसमें भी पलसेंटेज वाइस हिंदूस्तान में उबेसिटी कम है परन्तु पॉपॉलेशन इतनी जादा है कि एवन अगर पॉइ दस ऐसे मरीजों को देखता हूं जिनका डेड़ सो किलो से जादा वजन हो चुका है और हम इतने सारे बच्चों का आपरेशन कर चुके हैं, बिरियाट्रिक सर्जरी करनी पड़ती है हमें, जिनका सवा सो डेड़ सो किलो वजन पंदरा साल की उमर में, चौदा साल की उमर में हो चुका है, जो चल नहीं सकते हैं, जिनको स्लीप अपनिया है, जिनको रात को सोते हुए मशीन लगानी पड़ती है, तो हिंदूस्तान में, मैं ये नहीं कहूंगा कि आज भी सुरक्षित है, आज की तारीख में हम एक ऐसी स्थित्री में हैं, जब बहुत सारे लोग इस जूज रहे हैं, और अगर हमने समय रहते कदम नहीं उठाए, तो हमारी आने वाली जनरेशन बहुत ज़्यादा प्रॉबलम में आ सकती है, और इसमें हमें पॉलिसी लेवल के कदम उठाने चाहिए, सरकार को कदम उठाने चाहिए, इसके अंदर उन्हें जो फैट है, जो अगर लग जाता है, तो कहीं न कहीं ये भारतिय सिस्टम के लिए जो है बहतर रहेगा